मालदीव एक छोड़ा सा देश है जिसमें दोसों के लगबग त्वीप हैं ये श्री लंका के दक्षन में इस्थित है और इसकी राजधानी माले केवल दो वर्ग मील में फैली हुई है मालदीव अपने वाइट सैंड बीचेज और साफ सुत्रे समंदर की वज़े से बहुत से टूरिस्ट्स को अपनी तरफ आकरशित करता है लेकिन भारत के लिए इस देश का अलग ही महत्व है मेरे हिसाब से मालदीव हमारा बहुती महत्वपूर्ण पडोसी है और हमें किसी भी हालत में मालदीव को अपने से दूर नहीं होने देना चाहिए लेकिन हालात ऐसे थे कि उन दिनों हम पाकिस्तानी F4 पैंथम फाइटर्स के प्रशंसक थे मैं अपने सर्योगों से पूछना चाहूँगा कि कि आप जानते हैं कि मालदीव भारत से कितना दूर है क्योंकि एक पैंथम फाइटर वहां से आसानी से बैंगलोर पहुँचकर एक बॉम गिरा सकता है वो बस इतना ही दूर है भारत के लगबख सभी मालवाख जहाज मालदीव से होकर गुजरते हैं और भारत ने ऐसे कदम उठाए हैं ताकि चीन हिंद महासागर पर अपना कबजना बना पाए मालदीव 1965 में अंग्रेशों से आसाथ हुआ था और राश्रुपती गयूम इस देश के दूसरे राश्रुपती थे उन्होंने 1978 में राश्रुपती इब्राहीम नासिर के बाद ये पत समाल लिया था जो की बाद में देश छोड़कर चले गए थे 1980 और 1983 में उनका तक्ता पलटने की दो नाकाम कोशिशे की गए 3 नवेंबर 1988 को की जाने वाली कोशिश उनका तक्ता पलटने की तीसरी कोशिश थी 3 नवेंबर 1988 से दो दिन पहले सुभह साड़े आठ बजे अब्दुल्ला लतीफी के नेत्रित्व में 80 लोगों के एक समूने दो फिशिंग ट्रॉलर्स का अपरन कर लिया जब वो माले पहुँचे एक ट्रॉलर ने प्रेसिडेंशल जेटी में लंगा डाला और दूसरे ट्रॉलर ने कॉमर्शल हाबर में मालदीव के विदेश सचेव इब्राहिम जाकी कई देशों को फोन कॉल्स कर रहे थे जिन में ब्रिटेन, अमरीका, सिंगापूर, पाकिस्तान, श्रीलंका और भारत शामिल थे ब्रिटेन ने कहा कि भारत से मदद मांगो क्योंकि ये इलाका उसकी हद में है अमरीका ने कहा कि अमेरिकन आइलेंड डियागो गार्सिया लगबग 1000 किलोमीटर दूर है और सेना को मालदीव में पहुँशने में एक दो दिल लग सकते है बचावदल को माले शहर में पहुँशने के लिए कुछ ज्यादा समय भी लग सकता है तब ही भारत का जवाब आया वक्त बहुत कीमती था प्रधान मंत्री राजीव गांदी उस दिन कोलकता से वापिस आ रहे थे उन्होंने साउथ ब्लोक में ततकाल एक बैठक बुलाई मालदीव के लोगोंने मुश्किल के समय में भारत को याद किया था और भारत की शांदार सेना मदद के लिए बिना वक्त गवाई अपने काम में पूरी तरह से जुट गई थी 398 इंसान पहली बार ऐसा काम करने जा रहे थे जिसके बारे में उन्हें कोई जानकारी नहीं थी भारतिय पैरा टूपर्स और वायू सेना मालदीव में थे राश्रुपाती की सुरक्षा को लेकर सभी बहुत ज्यादा चिंते थे लेकिन वो हैं कहाँ क्या कोई और भी हुलहुले ऐफील पर लैंड करने वाला है फेज बन में सिक्स पैराज और थ्री पैरा के 160 जवानों को हुलहुले ऐफोर्ट के सुरक्षा की जिम्मेदारी सौपी गई दूसरी कमपनी रुपिंदर की कमपनी के साथ मिलकर हुलहुले हवाई डे को सुरक्षित करेगी और जब तीसरी कमपनी आएगी तो वो बाकी के सारे काम पूरे करेगी फैसला किया गया कि एटीसी द्वारा रंबे की लाइट्स को स्विच ऑन और आफ करना पहला सिगनल होगा दूसरा सिगनल हुदिया पासवर्ट था अगर किसी बज़े से पासवर्ट ना दिया जा सके और हवाई अड़े पर विरोधी हो तो हवाई अड़े पर कबजा करने के लिए 60 लोगों को नीचे उतारा जाएगा फेस टू, सिक्स पैरा की एक कमपनी को दक्षन पष्टे माले की तरफ जाकर राश्पती गयूम को बचाना है और बीच हेट को सुरक्षित करना है ताकि वहाँ पर उतरा जा सके फेस ट्री, हुलहुले में सब इखटा होंगे त्री पैरा, सिक्स पैरा का साथ देकर मजबूती देगा फेस फोर, राश्पती गयूम को जल्द से जल्द सुरक्षित करना ब्रिगेडियर बलसारा और कर्नल जोशी की अगवाई में ब्रिगेडियर बलसारा ने सेनिकों को जल्दी से माले जाने के लिए विभाजित किया मेजर धिलो के नेत्रित्वे में 27 पैराट्रूपर्स की एक टीम को माले बीच हैट के लिए रवाना किया गया ताकि वो राश्पती गयूम को सुरक्षित यहां ला सके कैप्टेन आरटी पूनिकर के नेत्रित्वे में 10 सेनिकों की एक अन्य टीम को मरीन ट्राइब जेटी की तरफ भेजा गया उनका काम उन विद्रोहियों को गुमरा करना था जिन्होंने जेटी पर कबज़ा कर रखा था कि द्वीप पूरी तरह से अंधेरे में डूबा हुआ था मस्जित की रोशनी के अलावा कोई रोशनी दिखाई नहीं दे रही थी अचानक मैंने साइकल पर एक आदमी को देखा वो कमीज और लूंगी पहने हुए था हमने ऐसा दिखाया जैसे हमें उसमें कोई दिल्चस् लेकिन जो वो मेरे पास पहुचा तो मैंने उससे साइकल से उठा लिया वो बुरी तरह से डर गया लेकिन बाद में पता चला कि वो हमारा गाइड है उसके बाद में वो हमें उप्रक्षा मंत्री के घर ले गया उप्रक्षा मंत्री के घर पहांचना किसी कामियाभी से कम नहीं था सुबह हुई लडाई में मंत्री जी खायल हो गए थे ये देखकर मेजर धिल्लो चिंतित हो गए आदेश के मुताबिक किसी भी परिस्तिती में राश्वपती गयूम को आँच नहीं आनी चाहिए अब भ गेट पर खड़े NSS सैनिकों को भरोसा नहीं था कि सामने खड़े सैनिक भारतिय सेना से हैं ब्रिगेडियर बलसारा अपना सब रखो रहे थे धिल्लो और उनकी टीम गार्ट्स को ये बात समझाने की कोशिश कर रही थी कि उन्हें राश्वपती गयूम से मिलने दिया कि अगर कुछ भी काम नहीं करता तो गोली चला कर रास्ता बना लो और फिर मैंने कहा मिस्टर प्रेजिडेंट भारति सेना की तरफ से अभिनंदन स्विकार करें चिंता की कोई बात नहीं है यहां हमारे पास काफी सैनिक हैं सब कुछ नियंत्रण में वो ये बात सुनकर बहुत प्रसंद हुए उनकी आँखों में खुशी के आंसू थे वो एक बड़े ही मुश्किल समय से गुजिरे थे मैंने उनकी पत्नी को सिल्यूट किया वो मेरे कंदों पर सिर रख कर रोने लगी मैंने उनसे कहा कि जिंता न करें सब कुछ नियंत्रण में है हम सब संभाल लेंगे राश्ट्रपती सुरक्षित थे फिर भी भारतिय रक्षा बलो के लिए जीत का क्षर नहीं था हाला कि खास्ट लक्ष साले साथ घंटे में हासिल कर लिया गया था लेकिन मालदीव की राजधानी माले अभी भी भारतिय सेना के नियंत्रण में नहीं थी मालदीव के शिक्षा मंत्री और उनकी स्विच्जलेंड की नागरिक सास को विद्रोईयों ने बंधग बना लिया था लुतीफी का कोई अतापता नहीं था और विद्रोई पूरे शहर में बेध़ड़ा घूम रहे थे सबसे पहले राजदूत बैनर जी की नजर समुद्र में जगमगाते हुए MV Progress Light नाम के जहाज पर पड़ी हम हवाई अड़े पर खड़े होकर माले को देख रहे थे और हमने उन सभी जहाजों को देखा जिनकी लाइट्स आउन थी और वो भी जो वहाँ लंगर डाले हुए थे हम उस तरफ देख रहे थे जहाजों की तरफ और तभी मेरे दिमाग में ये बात आई कि इन में से कुछ जहाज उन लोगों के होंगे जो यहां तकता पलक ने आये है तभी मैं चौका और एक जहाज ने चलना शुरू कर दिया था फारुक मेरे पास ही खड़ा था और मैंने कहा ब्रिगेडियर बलसारा मुझे लगता है कि ये वही जहाज है तभी पता चला कि लुटीफी ने माले बंदरगा से एक जहाज का आपरंट कर लिया है एटी सी से एक लेटनेंड दोड के नीचे आया और उसने बताया कि जिस जहाज ने बंदकों को पकड़ रखा है वो भाग रहा है उसमें सत्तर विद्रोही और साथ बंदक ते जिसमें माल दीव के शिक्षा मंतरी एहमद मुस्तवा और उनकी स्विस सास भी शामिल थी ब्रिगेडिया बलसारा ने हमले का हुकम दिया और जैसे ही आदेश मिला सबने जहाज पर अंधा धुंद गोलिया चलानी शुरू कर दी रॉकेट लांचर, MMG, स्मॉल आम से फाइरिंग शुरू हो गए हमने पहले से ही कुछ लोगों को दीव के अलग हिस्से में भीज रखा था उन्होंने जहाज पर पूरे टीम वार किये जिसमें से एक ने जहाज को बुरी तरह से नुकसान पहुंचाया काल गुस्ताफ रॉकेट लांचर से तीम बार विस्भोटकों को दागा गया एक पानी से उचलकर जहाज के स्टेरिंग सिस्टम को लगा मेरे जवानों ने जहाज पर गोलिया चलाई उन्होंने जहाज में दो जगों पर छेद कर दिये जहाज को बाई तरफ काफी नुकसान पहुंचा और वो बाई तरफ जुकने लगा जहाज का स्टेरिंग जैम हो गया था और ये जहाज मलाका की तरफ जा रहे बहुत से जहाजों की बीड में खो सकता था अगर ऐसा हुआ तो लतीफी कभी पकड़ा नहीं जाएगा नुसेना को जहाज के बारे में तुरंट सतर किया गया मिशन अभी खत्म नहीं हुआ था लतीफी को पकड़ना इस मिशन का आकरी लेकिन सबसे महतोपूर्ण चरण था उलहुले से निकल रही सिक्स पहरा की यूनिट को धानीडू आइलेंड की तरफ से एक विद्रोही नौका आती दिखाई दी प्रितम सिंग ने आदत के बोताविक मुझे कहा सर मेरी पगड़ी धीली हो गई है विद्रोही भाग रहे हैं मुझे उन्हें पकड़ना होगा उसने एक हाथ अपनी पगड़ी पर रखा और भागते वे नाओ पर चड़ गया और एक विद्रोही को पकड़ लिया बाद में उसने अपने चार साथियों के साथ विद्रोईयों की नाव का पीछा किया प्रीतम ने उन्हें पकड़ा पर उसने देखा कि द्वीप के उत्तर पस्चिम की तरफ से हिंद वहासागर में बहुत सी चीजों को भेंका जा रहा है जिन में से कुछ चीजें बहुत कीमती थी, हमने उन्हें इकठा किया और उचित कारवाई के साथ उन्हें सौब दिया माल दियू सरकार को और हमने इसके लिए वहाँ पर कुछ कागजी काम भी किया, जो करना जरूरी था और वो लोग बहुत खुश थे, वो लोग समझ गए कि हम इन मामलों में बहुत इमानदार हैं और राश्रपती सहित सभी लोगों ने इसकी बहुत प्रशन सा की US Flotilla Aircraft Carrier जिसमें एक दूसरा जहाज भी शामिल था, मालदीव से तीन घंटे की दूरी पर पहँच गया था उसके कमांडर ने भारतिये सैनिकों की मदद करने की आनुमती मागी मगर भारतिये सेना को किसी तरह की मदद की सरुरत नहीं थी हमारे सैनिक वो कर चुके थे जो उन्हें करना था इसलिए अमेरिकन कमांडर को मालदीव के अधिकारियों ने हुलहुले तक आने की इजासत देने से इंकार कर दिया राश्पति गयूम ने प्रधान मंत्री राजीव गांधी को फोन किया और भारतीय सेनाओ के काम से खुश होकर उन्हें बहुत धन्यवाद दिया राश्पति गयूम ने आदेश दिया कि ऑपरेशन को खत्म कर दिया जाए लेकिन ब्रिगेडियर बलसारा एक सच्चे सिपाही की तरह साबधानी बरतना चाहते थे उन्होंने देश की नौकाओं के साथ मिलकर एक ऐसा घेरा बनाया ताकि एक भी विद्रोही बच के ना निकल सके चार नवेंबर की शाम को एक आयल 38 एयरक्राफ ने समुद्र में M.V. प्रोग्रिस लाइट को देखा उन्होंने अपनी दिशा बदलने की बहुत कोशिश की लेकिन किस्मत लुतीफी के साथ नहीं थी आयनेस गोदावरी के कैप्टेन S.V. गोपालाचारी जल्दी ही मौके पर पहुँच गए और मनोवज्ञानिक युद्ध शुरू हो गया पीछे पीछे आयनेस बेतवा भी वहां आ गया लुतीफी को आत्म समर्बण की चेताबनी दी गई लेकिन कोई फाइदा नहीं हुआ भारतिय सेना ऐसी हरकतों को सहन नहीं करती है सेना ने 30mm Anti-Aircraft Cannon से उन पर हमला किया जिससे जहास का अगला हिससा तूट कया और वहां रखी स्पीड बोट को काफी नुकसान पहुचा जो विद्रोहियों के बशने की आकरी उमीद थी कुछ विद्रोहियों ने नाव से छलांग लगा दी और कुछ मर गए गेद अमारी सीकिंग हेलिकॉप्टर ने घायल बंदकों को उठाना शुरू किया मालदीव के मंत्री और उनकी सास को बचा लिया गया लुतीफी के तकता पलट की कोशिश को भारतिय रक्षा बलों ने बुरी तरह से नाकाम कर दिया था ओपरेशन कैक्टरस आधिकारिक रूप से सफल हो गया लुतीफी का सपना तूट गया बहरतिय सेना ने वो काम किया जो पहले कभी नहीं किया गया था उन्होंने अंजान इलाके में जाकर शांदान काम किया जिसे देख कर बाकी दुनिया हैरत में पड़ गई ब्रिटिश प्रधान मंत्री मार्गरिट थैचर ने कथित तौर पट्टेपड़ी की भारत के लिए इश्वर का आभार राश्वपती गयूम की सरकार बचाई गई संयोक्तर राष्ट्र के राश्वपती रोनल्ड रिगन ने भारत की कारवाई के लिए उनकी प्रशंसा व्यक्त की इसे क्षेत्रिय स्थिर्था में एक महतोपून योगदान कहा लुतीफी को तकता पलटने की कोशिश के लिए बृत्य की सजा सुनाई गई बाद में गयूम ने उसकी मौत की सजा को उम्रकैत की सजा में बदल दिया सेना, वायू सेना और नौ सेना ने आपस में मिलकर काम किया इसलिए ये तीनों सेनाओं द्वारा एक मिला जुला ऑपरेशन था हमने हाई स्टैंडर्ड सेट किये तीनों रक्षावलों ने अपने लिए हाई स्टैंडर्ड सेट किये हम बहतर कर सकते थे लेकिन हमने बहतरी इनकाम किया किया लेकिन है